आपको बतारे कारेकरताओं के बीच हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनके साथ बीजेपी के राष्ट्रे अध्यक्षामिश शाह और योगी अधितेनाथ भी मौजूद हैं और कारेकरताओं को संबोधित कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इसे पहले यो आपको बता दे कि योगी अदितिनात ने भी संबोधित किया, अमिश्याह ने भी संबोधित किया और अब कारेकरताओं को खुद प्रधानमंतिर नरेंदर मोधी संबोधित कर रहे हैं योगी अदितिनात ने संबोधित करते हुए कहा कि मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि गड़बंदन और महागडबंदन के बावजूद भी सभी रिकॉर्ड को तोड़ते हुए एक नई पारी के रूप में फिर से मोधी सरकार बनी है साथी योगी अदितिनात ने नारा भी लगाया कि मोधी है और कारेकरताओं ने उनका साथ देते हुए कहा कि मुम्किन है और इसके बाद बीजेपी के राष्टी अध्यक्षा मिश्राह ने भी संबोधित किया प्रधानमंती नरेंद्र मोधी की उपलब्धियां गिनवाई उनके पांच साल के कारेकाल को गिनवाया और साथे कहा कि काशी में और पूरे देश में प्रधानमंती नरेंद्र मोधी ने एक नई गती दी है जिनके नेत्रुतों में भारतिय जनता पार्टी के करोडों कारकरताओं ने जी जान से इस जुनाव अप्यान को चलाया वैसे भाई श्री अमीद भाई शाह यहां के लोग प्रिय मुखमंत्री योगी जी प्रदेश के अध्यक्षर महेंद्रनाज जी और कासी के सभी स्थ्रेष्ट बंदु जन बंदु भगिनी लोगन के प्रणाम्बा मैं भी भारतिय जनता पार्टी का कारकरता होने के नाते पार्टी और कारकरता अब बैठिये पार्टी और कारकरता जो आदेश करते हैं उसका पानन करने का मैं बरसक प्रयास करता हूँ एक मास पुर्व जब पचीस तारिकों में यहां था जिस आन बान शान के साथ काशी ने एक बिश्व रूप दिखाया था और वो सिर्फ काशी को प्रभावित करने वाला नहीं था सिर्फ उत्तरप्रदेश को प्रभावित करने वाला नहीं था उसने पूरे हिंदुस्तान को प्रभावित किया था हिंदुस्तान का कोई कौन ऐसा नहीं होगा जो काशी के गलियों में काशी के मार्ग पर काशी का मिजाज जिस प्रकार से प्रगट हो रहा था उसे जब देश के हर कौने में मददाता देख रहा था कोई कार करता ऐसे जो कागज लेके आएं उनसे कलेक कर लीजिए किसे को काम दे दीजिए कलेक कर लीजिए बाद में मुझे पहुचा दीजिए कुछ लोगों का हाथ में कुछ कागज है मुझे पहुचा दीजिए बाद में बाद में कि बाद में मैं ले लूंगा कि आपको संतोस हो गया कारकर्टा का संतोस यही हमारा जीवन मंत्र है और जब पचीश शाम को और छबीश में यहां के प्रबुद्य जनों से कारकर्टाओं से मुझे बादचीत करने का आउसर मिला था और आप समने मुझे आदेश दिया था एक महने तक आप कासी में प्रबेश नहीं कर सकते हैं देश ने भले मुझे प्रधान मंत्री बनाया हो लेकिन आपके लिए मैं कारकरता हूं और मेरे लिए मेरे लिए आपका आदेश सर आखो पर रहा अठारा उन्निस जब पोलिंग प्रचारा भ्यान समाप्त हो चुका था अठारा उन्निस का समय था उन्निस को मद्दान होना था मेरे मन में भी था कि चलो भले कोई काम नहीं है लेकिन चले जाए काशी भूर याद आता था यार आपके तो आदेश दिया है एंट्री नहीं देंगे तो क्या होगा तो फिर मैंने सोचा चलो ये बाबा नहीं तो कोई और बाबा शायद ही कोई उमिदवार चुनाव में और चुनाव के नतीजों के समय इतना निश्चिंत होता है जितना की मैं था और इन निश्चिंतता का कारण मोदी नहीं था निश्चिंता का कारण आप सब का परिश्रम था कासी वासियों का विश्चिंत था जम नतीजह आए तब निश्चिंतता मत्तान हो रहा था तब निश्चिंतता और इसलिए बड़े मौद के साथ के दारनात में बाबा के चरणों में जाके बैठ चुका था काशी ने जो काशी तो अभिनाशी है और जो ने मुझे दिया है जो शक्ति मुझे दी है यह अपने आप में शायदी ऐसा थो भागे मिलना बहुत मुश्किल होता है जाए अब पैसे कई लोग है कितने कारकम किये मुझे जानकारी मिलती थी कि क्या क्या कारकम चल रहे हैं किसने प्रकार से यहां एक प्रकार से चुनाव को लोकोट्सव बढ़ा दिया गया है देश के लिए भी और पूरे चुनाव अभ्यान में बहुत एक मात्रा में मैं कह सकता हूँ कि तू तू महमे का तत्व बहुत कम था अपनत्व का माहोट जाना था इस चुनाव में अलग-अलग दलों के जो साथी मैदान में थे इस चुनाव में जो निर्दलिय साथी मैदान में थे मैं उनका भी आभायर वेक्ते करता हूँ कि उन्होंने भी अपने तरीके से काशिम की गरीमा के अनुकूल इस चुनाव को अभियान को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया है बे भी अभिनंदन के अधिकारी है और इसलिए मैं सारवजनिक रुप से जो अन्य उमीदवार थे उनका भी रदैस से धन्यवाद करना चाहूँगा चुनाव में प्रशासम को भहुत कठिनाईया रहती है बहुत परिश्रम रहता है देश भर का मीडिया वर्ल भी यहां आता था तो स्थानिये मीडिया के लोगों से ही भरोसे वो चलते थे एक प्रकार के उनको भी काशी का रिपोर्टिंग करना और देश भर से आये हुए मीडिया को समालना यह अपने आप कर रहे थे मैं इस मीडिया जगत के सभी साथियों का भी रदा इससे बहुत बहुत आभिनन्दन करना चाहता है इस चुनाओ में इस चुनाओ में जब कार्यकरताओं के साथ मेरा मिलना हुआ था तो उस दिन मैंने कहा था कि यहां पर शाय ना मांकन तो एक नरंद्र मोदी का हुआ होगा लेकिन यह चुनाओ हर घर का नरंद्र मोदी लड़ेगा हर गली का नरंद्र मोदी लड़ेगा और आपने एक प्रकार से अपने भीतर की शक्तिया एक प्रकार से नरेंद्र मोदी के रूप में ही आपने इसको अपने अंदर समाहित कर दिया और आप सब नरेंद्र मोदी बन गए और इस पूरे चुनाव अभ्यान को आपने चलाया आम तोर पर जब इस प्रकार का चुनाव होता है तो थोड़ा मन में अब क्या है भाई जीतने ही वाले हैं लेकिन मैं कासी के संगठन से जुड़े हुए लोगों का कासी के हर छोटे मुटे कायर करता का और कासी के हर समर्थक का इस बात के लिए आभार वेक्त करता हूँ कि उन्होंने इस चुनाव को जय और पराजय के तराजु से नहीं तोला उन्होंने चुनाव को एक लोग शिक्षा का पर्वमाना लोग संपर्क का पर्वमाना लोग संग्रह का पर्वमाना लोग समर्पन का पर्वमाना और कोई कमी न रह जाए किसी मद्दाता को ये न लगे कि कोई मेरे पास तो आया नहीं था किसी ने तो मुझे कहा नहीं था मोदी हमें पसंद है लेकिन भाई क्या बात है इतना बड़ा अउसर है आपने मुझे याद भी नहीं किया हर गर गए हर मद्दाता को मिले 40-45 दिग्री टेंपरिचर में गए और गर्मा गर्मी नहीं थी चुनाओ के माहोल को गर्म करना भी एक अपने आपने कसोटी होती है ताकि मद्दाताओं का उत्सा बड़े है इन सभी कसोटियों से आप पाहर उत्रे हैं और डिस्टिंशन मार्क के साथ पाहर उत्रे हैं इसलिए आप बढ़ाई के पात रहें सारे देश में और सोशल मीडिया में यहां की बेटियों ने जो स्कूटी निकाली इसकी बड़ी चर्चा है और उसने एक मैसेजिंग किया कि स्कूटी पर बैट करके हमारी बेटियों ने पूरे कांची को अपने सर पे ले लिया था भांती भांती के कारका हम समाज कर रहा था और कभी कभी तो हम जाकर के सर्फ देखते थे वाह कैसा चाल था लेकि कर रहा ही थी जनता जनार्दन का जनता जनार्दन का उत्साव था कोई कारण नहीं था कि आज तो मुझे ऐसे ही उतर करके बाबा के चर्णों में जाना था और फिर आप सबके माध्यम से काशिका और उत्तपदेश का अभिनन अभिनन करना था लेकिन उसके पाउजित विजिस्प्रकार से पूरे रास्ते भर लोग अपने आशिरवात दे रहे थे यह भी अपने आप में एक अनोखानु और इसलिए मैं आप सबका रदे से अभिननन करता हूं आज मैं भले काशी से बोल रहा हूं लेकिन पूरा उत्तरपदेश अनेक अनेक अभिननन का थिकारी है आज उत्तरपदेश आज उत्तरपदेश देश की राजनीती को दिशा दे रहा है आज उत्तरपदेश स्वस्त लोग तंत्र की नीव को और मजबूत कर रहा है उत्तरपदेश ने सतत्तर में लोग तंत्र के लिए सारी दिमारे तोड़ करके लोग तंत्र के प्रति अपने निश्ठा बता करके देश को एक दिशा दी थी टाकत दी थी लेकिन दो जार चौदा हो दो 2017 हो 2019 हो यह है ट्रिक शोटी नहीं है जी यह तत्कानिन किये गए इन दिनने नहीं है उत्तर प्रदेश के गाउं गरीब परिवार का व्यक्ति भी भारत के उजवल भविश्च की दिशा क्या हो सकती है इसके विशे में सोचता भी है और उसी की दिशा में चलता भी है और देश को चलने के लिए प्रेदित भी करता है उत्तर प्रदेश के ये 14, 17, 19 इन तीन चुनाओं के योगदान को भारत की राजनी थी भारत की समाजनी थी भारत की मद्दाचादिया ववस्ताएं किस प्रकार से बदल ला रही है इसका एक अध्भूत विराट रूप के दर्शन कराए है और तीन-तीन चुनाओं के बाद भी अगर पॉलिटिकल पंडित के आँखे खुलती नहीं है तीन-तीन चुनाओं के बाउजुद भी पॉलिटिकल पंडितों के कान पर आवाज नहीं कहुती है तो इसका मतलब है तो उनके विचार, उनके सोच, उनके तर्क काल बाहिय हो चुके हैं वो बीशवी सदी के लिए है, एक्कीसवी सदी के लिए नहीं है पचास-पचास पेज का जिनका मायोडेटा बनता होगा, प्रोफाइल बनता होगा इतनी डिग्रियां होगी, इतने पेपर लिखे होंगे, न जाने क्या क्या कुछ होआ होगा लेकिन उनकी तुलना में जमीन से जुड़ा हुआ एक गरीब आदमी, उसकी समझ सक्ति कहीं गाना उंची होती है बहुत दिर्गतर्ष्टी है और हम उसी के प्रती सद्धा रखते हुए उसी के प्रती समर्प्रान भाव रखते हुए और उसी के सहारे, उसी की शक्ति के भरव से राष्ट की राजनीती में एक नई व्यवस्था को विक्षित करने का प्रयास कर रहे हैं चुनाओ परडाम वो तो एक गणीत होता है जिसको दोसो वोट मिले हैं और दूसरे को दोसो एक मिला है तो विजेता तो दोसो एक वाला होने वाला है दोसो वाला नहीं होना वाला है परणाम का अधार तो गणीत समझ सकता हूँ मैं विश्वी सदी के चुनाओं के हिसाब किताब भी गणीत और अंक गणीत के अधायरे में चले होंगे लेकिन चाहे वो दोजार चौदा हो दोजार सत्रा हो या दोजार उनीस हो देश के राजनीति के विश्वी सको को मानना होगा कि एरिथमेटिक के आगे भी केमिस्ट्री होती है गुणा भाग का हिसाब किताब के परे भी एक केमिस्ट्री होती है देश में समाज सक्ति की जो केमिस्ट्री है आदर्शो और संकल्पों की जो केमिस्ट्री है ये कभी कभी सारे गुणा भाग सारे अंक गनीत को निरस्त कर देती है पराजित कर देती है और इस बार अंक गनीत को केमिस्ट्री ने पराजित किया है और इस अर्थ में ये चुनाव अपने आप में देश और दुनिया को पॉलिटिकल पंडितों को कुछ लोगों की गिसी पीटी कैसे ड़े और वोही दाइरे में फिट करकर के एक परसेप्शन बनाने की कोशिश करते रहते हैं और ये माना गया कि पॉलिटिक से अबाउट दा परसेप्शन ये माना गया है लेकिन और हम वो लोग हैं जो हम जैसे हैं वैसे दुनिया हमें देख न ले इसलिए 90 परसंट से अधिक तांकते जो पिछले 50, 60, 70 साल में एस्टाब्लिश हो चुकी है वे दो काम करती रहती हैं किसी भी हालत में हमारे विशय में सही परसेप्शन न बने किसी भी हालत में न बने इसके लिए जो भी जूट का सहारा लेना पड़े और दूसरा एक है जैसे परसेप्शन सही न पहुचे तो दूसरा है हो शके उतने तरक कुदर करके परसेप्शन को बरबात किया जाए बिगाना जाए एक ऐसा भयानक परसेप्शन बना दिया जाए कि लोग पास खड़े रहने से डर जाए यह सतर साल तक चला है पंडितों की यह थीरी होगी एक ही पॉलिटिक्स है बाउट दे परसेप्शन लेकिन उन पंडितों को दुबाना सोचना पड़ेगा कि दो चीज़े ऐसी होती है जो परसेप्शन को तबाह करने की लाग कोशिश करने वालों को भी गंदा और बुरा परसेप्शन क्रेट करने की कोशिश करने वालों के लिए भी उसको परास करके आगे बढ़ने की ताकत होती है और वो है वो दो चीजे एक है पारदर्शीता और दूसरा है परिश्रम पार दरसिता प्लस परिश्रम लोग कितनी ही अपनी ताकत लगाले परसेप्शन बनाने की उसको पनास्त करने का सामर्थ रखती है और आज हिंदुस्तान ने उसको स्विकार किया है उसने करके दिखाया है जी और इसले हमारे लिए भी पार दरसिता और परिश्रम का कोई अल्टरेनेट नहीं है क्योंकि हमें इस्टाब्लीज इस प्रकार की नेगिटिविटी के बीच पॉजिटिविटी को लेकर के जाना है और निरन पर जाना है अविरत जाना है क्योंकि देश उसी से आगे बढ़ने वाला है और उसको हमने किया है साथियों हम लोगों को लगता है सफलता सरकार और संगठन इन दोनों के बीच में तानवे परफेक्ट सिनरजी यह बहुत बड़ी ताकत रटता है आप देखते होंगे कि भारती जनता पार्टी ने सफलता पूर्वक इसको साकार किया है राज्यों में इतनी सरकारे हो केंदर में सरकार हो लेकिन सरकार और संगठन दोनों के बीच में सिनरजी सरकार नीती बनाती है नीती पर चलती है संगठन रननीती बनाता है नीती और रननीती इसकी सिनरजी सरकार और संगठन के काम की सिनरजी का एक प्रतिवीम होती है और जिस प्रतिवम का आज हम सफल उसका लाब देश को मिल रहा है उसी प्रकार से हमें जानते हैं कि सरकार का काम है कारिय करना और इसलिए एक तरफ सरकार का कारिय हो और उसमें जब कारिय करता जुड़ जाता है कारिय प्लस कारिय करता वो एक ऐसी ताकत है जो करीश्मा करती है ये जो करीश्मा दिख रहा है वो कारिय का भी है और कारिय के साथ कारिय करता का भी है दोनों में से एक होने से होना नहीं है करीश्मा और इसलिए वर्क और वर्कर क्रियर्स दवंडर और इसलिए वर्क और वर्कर ये बंडर की बहुत बड़ी सबसे उद्दिपक केटलिक एजेंट है जो आज हम कर रहे हैं सरकार ने काम किया सोचाले बनाए घर बनाए गैस पहुंचाया बिजली पहुंचाई लेकिन ये कार करता है जिसने विश्वास पैदा किया कि अभी तो ये शुरुवात है जिसे नहीं मिला है उसे मिलने वाला है और जिसे मिला है वो उपकार नहीं उसके हक का मिला है ये जो वर्क एंड वर्कर वाला जो सिनर्जी है जो बंडर करता है वो आज हर बात में हम देख पाते हैं और इसलिए मैं समझता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी एक प्रकार से दो संकटों से हम गुजरे हैं और लगातार हमें जेलना पड़ता है जैसे दो शक्ती हैं नीती और रिती जैसे दो शक्ती हैं नीती और रननिती जैसे दो शक्ती हैं पार दर्शिता और परिश्व जैसे दो शक्ती है वर्क एंड वर्कर वैसे ही दो संकट भी हमने जेले हैं और वो दो संकट है चाहे केरल लीजिए या कश्मीर ले लीजिए चाहे बंगाल ले लीजिए या तेपुरा ले लीजिए ये चीज़ें अख़बारों में नहीं छपती है मिडिया में नहीं दिखती है कुछ लोगों की सिलेक्टिव संबेदन सिलता सिलेक्टिव मानोता बाद सत्य को नकारता है लेकिन हमारे सैंकडो कारिकरताओं ने शहादत मोल दी है उनकी हत्याएं हुई है उनको सिरफ राजरितिक विचारधारा के कारण मौत के घाट उतार दिया गया है जब त्रिपुरा में चुनाव चल रहा था फांसी पे लटका दिये जाते थे हमारे कारकरताओं बंगाल में आज भी हत्याओं का दोर बंद दुख नहीं रहा है किश्मीर में हमारे लोगों ने जान की बाजी लगाई है केरल में हमें मौत के घाट उतार दिया जाता है शाहिन हिंदुस्तान में कोई एक राजनीतिक दल इतनी व्यापक प्रकार से हिंसा का शिकार हुआ है और उसके मुल में एक जो नेरेटीव हिट्रेट का नेरेटीव लगातार बनाया गया है उसी का परनाम है कि हिंसा को एक प्रकार से मान्यता दी गई है यह हमारे सामने बहुत बड़ा संकट है दूसरा हमारे सामने संकट है बाबा साब आम्बेर कर मात्मा गांदी जैसे महापुरुषों ने सारवजिनिक जीवन में छुआ छूद को समाज जीवन में छूद को सामाजिक व्यवस्ता में जुवाचूत को खत्म करने के लिए अपनी जिन की खपा दी लेकिन दुर्भाग्य से हमारे देश में राजनीतिक जुवाचूत दिनों दिन बढ़ती चली जा रही है भारतिय जंता पार्टी के कारकरताओं की लगातार हिंसा होना मार देनाम की है तै होना और दूसरी तरफ भाजपा का नाम लेते ही अंटचबिलिटी जुव मत अड़ो मत तो बड़े खतरनाग है हम इतने सालों से सत्ता ब्याये हैं हम विभाजनकारी बनोपत के नहीं है जो लोग अपने आपको एक तांका ठेकेधार बनाते हैं उन्होंने सिरफ आंद्र का विभाजन किया आज भी वहाँ पर शांती का माहूल नहीं बने पाया है तेलंगर नावरा हम मुत्व्देशव से उत्तराखन बना दे दिलों में आग नहीं लगने देते हैं हम विहार में से जारखन बना दे दिलों को चोट नहीं पहुंचाते हैं हम मुत्व्देशव से 36 गड़ बना दे प्यार में कोई कमी नहीं आने देते, क्योंकि सबका साथ, सबका विखास, ये मंत्र हमारी रखों में है, हमारी जहान में है, लेकिन उसके बावजूद भी, एक ऐसा परसेप्शन क्रियेट किया गया है, एक ऐसा परसेप्शन क्रियेट किया गया है, कि जिसमें हमें आज भी, अच्छूत, मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था, और गुजरात के टूरिजम प्रमोशन के लिए, मैंने सीने जगत के लोगों के मदद मागी, उन्होंने मदद की, लेकिन सारी दुनिया उन पर तूर पड़ी, आप और गुजरात, गुजरात, यहने ऐसा छुआ छूत का परसेप्शन बनाते चले हैं, इस जुनोती भी हैं, भारत के लोग तंत्र में, इस प्रकार के बृत्ति वाले लोग हैं, उनसे में मैं आज काशी की पवित्र दर्शी से, उन्होंने विचार कर निगले आज प्र नए सिरे से सोचना शुरू करो, कम्यां हम्बे भी होगी, लेकिन हमारे इरादे नेग है, और दोस्तों, लोग तंत्र कोई कुछ भी कह दें, आज हिंदुस्तान के राजनीतिक तक्त पर, राजनीतिक कहनवास पर, इमानदारी से, रग रग में लोग तंत्र को लेकर के जीने वाला कोई दल है, तो भारतिय जन्नता पार्टी है, हम चांचन में आते हैं, तब भी हम सबसे ज़्यादा लोग तंत्र की परवा करने वाले करोग होते हैं, कभी कभी तो और लोग जब सब्दा में आते हैं, तो विपक्ष का नाम और निशान नहीं होता है, हमें जब सब्दा मिलती हैं, तो विपक्ष का अस्तित्व शुरू होता है, क्योंकि लोकतंत्र ही हमारा स्पिरीट है, आप त्रिपुरा देख लीजिए, मैं देश के ये पॉलिटिकल पंडितों से कहना चाहूँगा, और चुनोती देखर के कहना चाहता हूँ, कोई मुझे बताएं, त्रिपुरा के अंदर, 30 साल तक कॉम्मिनिस्टों के सरकार रही, क्या वहाँ कोई विपक्ष था, क्या विपक्ष की कोई आवाज थी, क्या वहाँ विपक्ष को कभी सुना गया था, क्या दिल्ली के मिडिया में विपक्ष की कभी चर्चा हुई थी, कुछल दिजा चुका था आज त्रिपुरा में हम सत्ता में आए है अभी तो दो साल मुश्किल से होने जा रहा है आज वहाँ जांदार शांदार विपक्ष मौझूद है और उसकी आवाज सुनी जाती है ये लोकतंत्र स्पिरिट है उसके आवाज को तबच्चु दी जाती है और देश सलाने के लिए ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है और जिम्मेवारी भी होती है वोके उपकार नहीं है और मैं मानता हूँ जो अब हमारे पूर्वराश्पती बार बार कहते है पर्लैमेंट का उप्योग चर्चा के लिए होना चाहिए चर्चा में आप भड़पूर भी रोध केजिए ना लेकिन जब चर्चा के लिए मुद्दे नहीं होते हैं तरक नहीं होते हैं एक्सपोज होने ये का डर लगता है हम विपक्ष की ताकत को स्विकार करकर के विपक्ष की ताकत तो तबज्जू देने वाले लोगतंत्र में विश्वास रखने वाले लोग हैं और जहां जहां हमें मोका मिला है वहां पर विपक्ष की आवाज संख्या भले कम होती हो जनता का अविश्वास के कारण उनकी संख्या कम हो जाती है वो उनकी जिम्मेवारी है जनता का अविश्वास जिते हैं लेकिन समिधान हमें जिम्मेवारी देता है कि एक भी क्यों नहों उसकी आवाज का महत्व होगा हमारे देश के वलोक तंत्रों को वोट बेंग की राजनीती ने कुचल दिया है और इसलिए जो भी निल्ले होते हैं चर्चा होती है सब के बीच में आकर के हिम्मत के साथ अपनी बात रख रही है है तो इस वोट बेंग की राजनीती के दबाओं में हमारे देश में को हिम्मत ने कर पाता है कि क्या इस देश के सामान्य बर्क के गरीब लोगों को अपने हग के लिए कि इतना इंतिजार करना पड़ा है को उनकी बात सुनने को त्यान नहीं था ऐसा तो नहीं था कि आवाज आने ही रही थी ऐसा तो नहीं था कि लोग रोश ब्रेक्त नहीं करते थे ऐसा भी नहीं था कि आंदोलन नहीं होते थे होता सब कुछ था लेकिन भोट बेंग की राजनीती के प्रभाव में ये करेंगे तो शायद कुछ खिसक जाएगा तो ये हमारी निश्पक्ष सोच थी निश्पक्ष तो थी भोट बेंग की राजनीती से उपर उट करके सबका साथ सबका अभिकास सबको अवसर और उसका कारण है कि हम सामान ये वर्ग के लिए दस प्रतिशत आरक्षन का फैसला करता है अगर हम अगर हम वोट बेंग की राजनीती पर चलते तो शायद हम भी उसी में ढल जाते हम नहीं ढले देश के उजबल भवित्तम भविश के लिए जो आवशक है हम करेंगे आज भी मेरी तो सुच रहा रही थी गाउं में घर मिलेगा एक तरफ से लिस्ट के अंदर से शुरू करो एक क्यामन लोग है इस बार 25 घर देने वाले है पहले 25 को दे दो फिर 26 के दूसरा बजेट आए 26 से शुरू करो कौन जाती का है कौन विरादरी का है प्रदान से लेना देना कुछ लेना देना नहीं है वो मेरे देश का नागरिक है उसको मिलना चाहिए मैं जानता हूँ इन चीजों से मिलने वाले को कभी लगता नहीं है वो हो तो ही मांता है यह तो नियम में में मेरा नाम आया है उसमें बजबाबालों ने क्या किया मोदी ने क्या किया यह यह किने अक्वान को सकते हैं लेकिन इस नुक्षान को जेल करके भी हमें देश में ववस्ताओं को सुचारूरूप जिचिस करने की हिम्मत हमने दिखाई गई साथियों हम वो लोग है जो भारत की महान विरास्त को लेकर के गवरों के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं जो काल भाई है उसको छोड़ने वाले हम लोग है लेकिन जो सद्यों से खरा उत्रा है रुशियों ने मुनियों ने आचारियों ने भगवंतों ने मद्दुर ने, किसान ने, कामगार ने, सिक्षक्र ने, वज्ञानिक ने हजारों साल से देश की परंपरा को विच्चित किया है और उको शर्माती हो आने दो, मुझे इसका गर्बब होता है जिनको शर्माती है, वो उनका प्रॉब्लम है हमें लगता है कि हमारे महापुरूसों ने, दुनिया को बहुत कुछ दिया है और जिसकी विरासत भारत के पास है और इसलिए हम, दो बातों को लेकर के चलने का प्रयास करते हैं एक, इस महान विरासत को, और दूसरा, आधुनिक बीजन को हमें कल्चर को भी बरकनार रखना है और हमें करन्ट सिचुएशन को भी एड्रिस करना है योग हो, आयुवेद हो, रामायन सरकीट हो, बुतिश सरकीट हो भारत की महान विरत्सा है अयोध्या में दिवाली मनाना इतने साल तक किसने रोका था भाई कुंब के मिले का उपयोग देश की मर्यादाओं को चूर-चूर करने के लिए हुआ है इतने सालों तक, एक ही प्रकार का परसेप्शन क्रेट किया गया कुम का मेला मतलब नागा सादूं की जमाद उस परसेप्शन को बढ़ना जा सकता है और योगीजी के नेत्रुत में देशने बढ़ना है और उसका गवरव से उत्तरपदेश नहीं पूरे भारत का हुआ 26 जन्वरी को जब विजय चौक के अंदर परोड होती है और हमारे विजय पत पर टैबलो जाते हैं पहली बार एशिया के अंदर भगवान राम को किस-किस रुप में देखा जाता है उसका प्रगटी करन 26 जन्वरी पर राज पर देश देखा लेकिन इसके सार्थ हम वो लोग है जो अटल टिंकरिंग लैब भी बनाते हैं ताकि मेदी जो नई पीडी है आठवी दस्वी कर्षाटब अच्छा है जो अटल टिंकरिंग लैब से इनोवेशन पर सोचे नई अनुसंधान पर सोचे वैज्यानिक दर्श्चिकोंड से सोचे और भारत को 21 सदी में वैज्यानिक अधिश्ठान पर ले जाए इसके लिए भी हम उतनी ही ताकत लगाते और इसलिए हम कल्चर का जितना महत्मे देते हैं हम 21 सदी के वीजन को भी उतना ही प्रगरता इसके पुरवा आगे बढ़ाने के पक्षपे है हमारे देश में पूजाँ पांट में सबा रुपिय का महत्म है सब है लेकिन फिर भी भीम एप बना करके मोबाइल फॉन्ट से डिजिटली डोनेश करने करें कि परंपना हम विक्सित कर रहे है चीजें जरूरी नहीं है कि पुराना सब तोड़ फोड़ करके ही नया बनाया जाता लेकिन हमने उन चीजों को आगे लिया है हम ग्याना नमबर की अर्थ विवस्ता से शुरू की थी आतना अच्छे नमबर पे पहुँच गए दुनिया में पांच नमबर पे दरवाजे पर दस्थक दे रहे हैं तीन पर पहुँचने के पहले तीन में पहुँचने के इरादे से काम करें आज मेरा दैस का नवजवान स्टार्ट अप को लेकर के विश्व में ताकत के रुपर हुआ सकता है तो स्टार्ट अप को बल देकर के देश के नवजवान की ताकत से विश्व को अचंबित करने के दिशा में हम आगे बढ़ना चाहते हैं और इसलिए हम उन चीजों को आगे बढ़ाने के लिए प्रत्यास करते हैं जो लोग perception बनाते हैं उन्होंने हमेशा ये बनाया और जिस उनके लिए वो साइट एक academic discussion होगा लेकिन इस प्रकार की सोच से देश में धरार है पड़ती है उनको पता भी नहीं होता है कि उनकी ये सोच किस प्रकार से देश में धरार प्रता करती है आज हिंदुस्तान का कोई शेतर ऐसा नहीं है जहां भारतिय जनतापार्टी के प्रतिनिदी चुनते हो या न चुनते हो लेकिन लगातार हमारा बोट परसंटेज बढ़ रहा है केल हो तमिलाडू हो कश्मीर गाटी हो आज लद्दार से भी बीजेपी चुन करके आती हैं तो हम फिर भी ये पंडित लोग बैठेंगे हिंदी हार्ट लेंड की पार्टी करना टक में सबसे बड़ा दल फिर भी हम हिंदी हार्ट लेंड गोवा में सालों से हम सरकार चला रहे हैं फिर भी हिंदी हार्ट लेंड पूरे नौर्थ इस्ट में बहां हिंदी भाषा समझना मुश्किल है फिर भी बहां हम सरकार चलाते हैं आसाम में सरकार चलाते हैं हम लद्दा के अंदर चुन करके आते हैं एक ऐसा प्रम पैदा किया गया है हम एक सर्वस समावेशक सर्वस पर्शी और सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए काम करने वाले भारती जनरता पार्टी के हम लोग है भायो भनो चुनाव जीतना एक काम है और लोक तंत्रिका यह उत्सव आन बाम शाम के साथ हमने मनाया है लेकिन अब दोहजार बाईश भारत के आज़ादी के पचातर साल अधिकार के चर्चाए हमने बहुत कर ली हैं यह पांच साल कर्टव्य के बल पर हम चल सकते हैं क्या और इस देश का नागरीक अगर अपने कर्टव्यों का पालन करें तो फिर किसी के अधिकारों का हनन होने वाला नहीं है यह देश मेरा है आज भी हमारे देश पर एक मांसिक्त मन गई है आजादी का अंदोलन चला तो हम देश के लिए मर मिटते थे लेकिन आजाद होने के बाद स्कूल है तो हम आराम से कहते हैं तो सरकारी स्कूल है अस्पताल भई तो सरकारी अस्पताल है अरे भई वो सरकारी नहीं है वो तेरा है तुम उसके मालिक हो हमने ये भाव पैदा करना है जो भी सरकारी है वो भारत के हर नागरिक की मालिक की का है और उसको बढाना उसकी ताकत देना उसकी रक्षा करना एक नागरिक के नाते हमारा कर्तब ये है ये तो सरकारी स्कूल है भाई छोड़ो वहां तो कौन जाएगा यह सरकारी अस्पता ले पता नहीं कौन जाएगे जी नहीं हमीं मिलकर के सरकारी है वो हमारा है हम इसको ताकत कैसे दे अपना स्कूटर तो हम इतना बढ़िया दिन में चार बार साफ करते हैं 20 साल पुराना हो कलर उखड़ गया हो फिर भी बरावर गीजगर के चमक चमक करके निकलते हैं लेकिन सरकारी बस में बैठें और बगल में सीट खाली हो बातों करना वाला हो न और निंद आती नहीं हो तो क्या करते हैं सीट पर उंगली डालते हैं यहां सबने किया हुआ और अंदर से दो ती रीच का जब तक गड़ा रह करें हमको चेंड ही आता है भारत माता की जय बोले और फिर बनारसी पान खा कर गे यह कौन से भारत माता की जय बाई उसी मां को घंडा करें जिस मां का जयकारा करने के लिए हम संकट जेलते हैं कहने का तात्परी यह हैं कि देश मेरा है कि देश वासी मेरे हैं जी स्पिरीट से आजादी कांदोलन चला उसी स्पिरीट से आजादी के 75 साल देश को नई उंचाईयों पर ले जाने के लिए हम आगे बढ़ाएं और काशी काशी करके दिखाएं साथियों आज चुनाओ की गहमा गहमी के बाद विजयोत साव का माहोल अब दिरी दिरे ठंडा हो रहा है तब अपनों के बीच में आया हूँ ज्ञान नगरी में आया हूँ महान विरासत की धरती पर आया हूँ और उसमें से जो भाव जगा उस भाव को मैंने आपके सामने प्रधेक्र गया है जब चुनाव का काम चल रहा था उसी समय इस वर्ष जिनको हमने पदमस्री दिया था वो सद्धेई हिरालाल जी हमारे बीच नहीं रहे जिन्होंने संगीत साध्रा में बहुत बड़ा योगदान किया मैं आज जब उनके स्वरगवास के बाद पहली बार आया हूँ तो मैं आदर पूरवक उनको सर्थांजली देता हूँ उनके परिवार जनों से तो मैंने बात्चित की थी लेकिन उन्होंने जो विरासत छोड़ी है उस विरासत के प्रती हम सब का गर्व बना रहे मैं फिर एक बार आपके पुर्शार्थ के लिए आपके परिशन के लिए आपके समर्पन के लिए जीचान से जो महनत आप दे की हैं आप सब को हाद जोड़ करके नमन करते हुए मैं रुदैस से धनिवाद करता हूँ आप सब का बहुत बहुत धनिवाद बहुत धनिवाद सभी कांसी के मद्दाताओं का धनिवाद पूरे उत्तरप्रदेश का धनिवाद बहुत बहुत धनिवाद दीन दयाल हस्तकरा संकुल में कारेकरताओं का संबोधन प्रधानमंती नरेंद्र मोदी का आपको बता दे कि बेहत खुश सभी कारेकरता और बेहत उत्साहित यहाँ पर नजर आए हर हर महादेव के संबोधन के साथ यहाँ पर संबोधन की शुरुवात की हर हर महादेव कहकर शुरुवात की प्रधानमंती नरेंद्र मोधी ने उन्होंने कई बाते संबोधन में कई सबसे पहले कहा कि कारेकरता उन्हें जो जी जान से चुनाओ प्रचार किया है उसके लिए सभी का धन्यवाद प्रधानमंती नरेंद्र मोधी ने यहाँ पर दिया